हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है MY KC POINT में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Lucent GS Chemistry का Practice Set नंबर थ्री और इसके पहले जितने भी Practice Set अपलोड हुए हैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न होंगे सभी प्रश्न गैसों के आचरण से संबंधित प्रश्न होंगे। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न, निश्चित ताप पर किसी गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो वह नियम क्या कहलाता है? वह नियम बॉयल का नियम कहलाता है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रश्न है, दी हुई ताप पर गैस की एक निश्चित मात्रा के लिए दाब घनत्व का मान नियत रहता है, यह निष्कर्ष किस नियम से निकलता है? तो यह भी बॉयल के नियम के से ही निकलता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्थिर ताप पर किसी गैस का आयतन कम करने पर उसका दाब क्या होता है? तो उसका दाब बढ़ जाता है। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है और इससे पहले इसी चैनल पर history, physics, history, physics, chemistry, biology इन सभी का Practice Set अपलोड हुए हैं, आप Playlist में जाकर देख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रश्न है, स्थिर दाब पर गैस का आयतन परम ताप के समानुपाती होता है, वह क्या कहलाता है? तो वह चार्ल्स का नियम कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, समान ताप और दाब पर गैसों के समान आयतनों में अणुओं की संख्या समान होती है, यह किस नियम के अनुसार है? यह किस नियम के अनुसार है? तो एवोगाड्रो की परिकल्पना, एवोगाड्रो की परिकल्पना के नियम के अनुसार है। नेक्स्ट प्रश्न है, स्थिर ताप पर किसी गैस का दाब तिगुना कर देने पर उसका आयतन हो जाएगा, उसका आयतन क्या हो जाएगा? तिहाई, एक तिहाई हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, समान ताप एवं दाब पर विभिन्न गैसों के एक ग्राम अणु का आयतन कितना होता है? बाईस दशमलव चार लीटर आयतन होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, गैसों के विसरण का नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो गैसों के विसरण के नियम जो था वह ग्राहम के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, एक गैस के विसरण की दर, एक गैस के विसरण की दर क्या होती है? अणु के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, निश्चित ताप और दाब पर, निश्चित ताप और दाब पर विभिन्न गैसों के विसरण की आपेक्षिक वेग उनके घनत्व के वर्गमूल के विपरीत अनुपात में होते हैं। यह नियम है ग्राहम का नियम, यह नियम ग्राहम का नियम कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, वायु से हल्की गैस कौन सी है? वायु से हल्की गैस कौन सी है? तो अमोनिया गैस। ये जो अमोनिया गैस है वह वायु से हल्की गैस है। नेक्स्ट प्रश्न है, वास्तविक गैस, वास्तविक गैस किन परिस्थितियों में आदर्श गैस का व्यवहार करती है? जो वास्तविक गैस होती है वह किन परिस्थितियों में आदर्श गैस का व्यवहार करती है? तो वह निम्न दाब एवं उच्च ताप।
वह निम्न दाब और उच्च ताप गैस का की तरह व्यवहार करती है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी कमरे के एक कोने में इत्र अर्थात सेंट की खुली शीशी रख देने से उसकी खुशबू कमरे में सभी भाग में फैल जाता है, ऐसा किस कारण से होता है? ऐसा विसरण के कारण होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, घनत्वों में अंतर रहते हुए भी गैसों के पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध परस्पर घुल मिल जाने की स्वाभाविक प्रक्रिया को कहते हैं गैसों का विसरण, उसी को गैसों का विसरण कहा जाता है। फ्रेंड्स, इसमें डिस्कस कुछ करने लायक है नहीं, नहीं तो इसको बहुत ही अच्छे तरह से डिस्कस करके सभी सेटों का प्रैक्टिस कराया जाता है। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने इसके कुछ थ्योरी आप लोगों को बताया था, तो आइए उसे भी जा कर के आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, किसी गैस का अणुभार उसके वाष्प घनत्व का कितना होता है? उस किसी गैस का अणुभार जो होता है उसके वाष्प घनत्व का कितना होता है? तो हमेशा उसके वाष्प घनत्व का दोगुना होता है। जितना किसी अणु का वाष्प घनत्व होगा उसका दोगुना होगा, अणु का भार उसके वाष्प घनत्व का दोगुना होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, गैस के विसरण, गैस के विसरण नियम का उपयोग होता है। गैस के विसरण नियम का उपयोग कहाँ होता है? तो समस्थानिकों को अलग करने में, गैसों के वाष्प घनत्व के निर्धारण में और गैसों के मिश्रण को अलग करने में ही गैसों के विसरण नियम का उपयोग होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, कार्बन डाइऑक्साइड CO2 के विसरण की गति हवा की अपेक्षा कम होती है क्योंकि यह हवा से भारी होती है। हवा से भारी होने के ही कारण इसकी विसरण की गति हवा की अपेक्षा काफ़ी कम होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, गैसों के विसरण हेतु, गैसों के विसरण हेतु आवश्यक शर्त है कि उनके बीच रासायनिक प्रतिक्रिया है, उसके रासायनिक प्रतिक्रिया है जो कि संभव न हो, ऐसी रासायनिक प्रतिक्रिया होना चाहिए जो कि संभव न हो। नेक्स्ट प्रश्न है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन गैस के विसरण की दर का अनुपात क्या है? तो वन रेशियो फोर है, वन अनुपात फोर है। नेक्स्ट प्रश्न है, ताप एवं दाब की समान अवस्थाओं में विभिन्न गैसों के समान आयतन में किसकी संख्या समान होती है? तो इस स्थिति में उसके जो अणु की संख्या होती है वह समान होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, गैस विसरण, गैस समीकरण, गैस समीकरण PV equal to N R T में आर क्या सूचित करता है? जो आर है वह क्या सूचित करता है? तो वह एक मोल गैस को या एक मोल गैस को सूचित करता है और आर एक मोल गैस स्थिरांक होता है।
गैसों का दोस्तों विसरण किसे कहते हैं? गैसों का विसरण क्या होता है? तो घनत्व में अंतर रहते हुए भी पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने की स्वाभाविक प्रक्रिया को ही विसरण कहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रश्न है, किसी गैस को दबाने अर्थात संपीड़ित करने पर दाब तथा तापमान दोनों बढ़ने लगते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, आदर्श गैस की ऊर्जा निर्भर करती है। ये आदर्श गैस की ऊर्जा किस पर निर्भर निर्भर करती है? तो ये मोल की संख्या पर, ये मोल की संख्या पर निर्भर करती है। नेक्स्ट प्रश्न है, परम ताप का मान होता है। ये परम ताप का मान क्या होता है? परम ताप का मान, या ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि परम शून्य तापमान क्या होता है, तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, परम शून्य ताप क्या है? ये परम शून्य ताप क्या होता है? तो सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान होता है। फ्रेंड्स इसमें जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न gaisho ka aachrn से संबंधित प्रश्न हैं, जो कि लूसेंट बुक से लिया गया है। इस सेट को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप लूसेंट बुक से थ्योरी पढ़ सकते हैं और इस तरह से आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो गैसों के आचरण से संबंधित इतना ही प्रश्न पूछे जाते हैं या पूछे जाने की संभावना होती है। और इस सेट में था इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेट में। और अभी तक आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।